वायगोत्स्की की थियरी में तीन बातें मुख्य रूप से याद रखनी होती हैं जो मैं आपको बताती भी हूँ ट्रिक। एस सी एल, जैसे बी पी एल होता है ना, बिलो पॉवर्टी लाइन, उसी तरह से हमने एस सी एल बनाया हुआ है, सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज, इन तीन चीजों के अराउंड इनकी पूरी थियरी घूमती रहती है और यहीं से आंसर निकल जाएगा आपका। ठीक है जी, तो समझते हैं कहानी क्या है। Lev Vygotsky's theory mainly focus on explaining the impact of dash on dash development, यानी Lev Vygotsky का सिद्धांत मुख्यतः डैश के डैश विकास पर पड़ने वाले प्रभाव की व्याख्या करता है। आप देखिए अपना एस सी एल में से कोई एक फिट हो जाएगा, सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज में से। बायोलॉजिकल मैचुरेशन यानी हेरिडिटी, मैचुरेशन किससे संबंधित है? आनुवांशिकता से। हेरिडिटी की बात पियाजे करते हैं, जेनेटिक्स की बात पियाजे करते हैं। वायगोत्स्की जेनेटिक्स की, हेरिडिटी की बात, बायोलॉजिकल मैचुरेशन की बात नहीं करते। ये इनका क्रिटिसिज्म भी है कि इन्होंने एज को महत्व नहीं दिया, यानी हेरिडिटी को उतना महत्व नहीं दिया। इन्होंने समाज में कैसे आप किन लोगों के बीच रह रहे हैं, कैसे लोगों के साथ आप अन्योन्य क्रिया कर रहे हैं, कैसी किताबें पढ़ रहे हैं, उन सब पे फोकस है। तो ये तो गलत हो गया, इमोशनल की तो बात ही नहीं बची। एट्रीब्यूशन पैटर्न, मॉरल, इन सब की भी बात नहीं करता इनमें से कोई भी। रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट की बात कोई भी कंस्ट्रक्टिविस्ट यानी रचनावादी नहीं करेगा, ये बिहेवियरिस्ट लोग करते हैं। तो एक ही उत्तर सही है कि वायगोत्स्की की जो थियरी है वो मेनली कल्चरल टूल्स, यानी कल्चरल टूल्स क्या हैं हमारे लिए, रामायण, महाभारत, ये सब क्या हो सकते हैं, कल्चरल टूल्स हो सकते हैं, यानी हमारी संस्कृति में चल रही चीजें हैं जिससे हमारी समझ का विकास होगा। Cultural tools on cognitive development, यानी हमारे संज्ञान का विकास होता है संस्कृति में चल रही चीजों से। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, तो C option is the right answer कि Lev Vygotsky का सिद्धांत मुख्यतः सांस्कृतिक उपकरणों व संज्ञानात्मक विकास पर पड़ने वाले प्रभाव की बात करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। Following Lev Vygotsky's theory a teacher should, teacher को किस चीज पे फोकस करना चाहिए? Provide appropriate scaffolding to students by giving hints and cues. ये बात भी हमें दिमाग में बिठा लेनी है कि वायगोत्स्की कहते हैं टेम्परेरी हेल्प दीजिए, स्कैफोल्डिंग दीजिए। कौन देगा? एमकेओ, मोर नॉलेजेबल अदर, वो व्यक्ति जो आपसे ज्यादा जानता है, एज कम हो सकती है, ज्यादा हो सकती है, तो आपको हिंट देनी है जहां बच्चा अटकता है उसको क्यूज देने हैं, पूरा सॉल्यूशन नहीं दे देना, टेम्परेरी हेल्प देनी है जिस स्टेप पे बच्चा अटकता है। बात तो सही लग रही है, फिर भी देखते हैं B option, restrict collaboration and discussion. जबकि जो व्यक्ति समाज से सीखने की बात करेगा, सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट है, वो कोलैबोरेशन की, ग्रुप में सीखने की, सहयोग की बात ज्यादा करेगा। ये कह रहे हैं सहयोग की बात मत करो, सहभागिता की चर्चाओं पर प्रतिबंध लगा देंगे वायगोत्स्की, ऐसा नहीं है। Practice total non interference of adults, adults को बिल्कुल लाइफ से हटा दो, कोई दादी नानी की कहानियां मत सुनो, कोई इंटरेक्शन मत करो, कुछ सीखो मत, कहीं जाओ मत, ऐसा भी नहीं कहते Vygotsky. Frequently use negative reinforcement, reinforcement, punishment, reward, ये रचनावादियों की डिक्शनरी में ही नहीं है, ये व्यवहारवादी स्किनर, पावलोव ये सब बात करते हैं। तो संकेत और इशारे देकर विद्यार्थियों को, विद्यार्थी को उपयुक्त पाठ प्रदान करना, यानी टेम्परेरी हेल्प देना जहां वो अटक रहे हैं, वो वायगोत्स्की मानेंगे। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्या कहता है question number three, according to contemporary theories what kind of classroom environment facilitates cognition. Cognition मतलब संज्ञान, ज्ञान को बनाने का बनाने की जो प्रक्रिया है कि हम ज्ञान का निर्माण कैसे करते हैं उसको संज्ञान कहते हैं, ठीक है ना। तो संज्ञान को सुसा, सुसा, सुसाधित करने में समकालीन सिद्धांतकार, देखिए समकालीन कॉन्टेम्परेरी लिखा है मतलब आज के समय की बात हो रही है, आज के समय में क्या कैसे देखते हैं हम कॉग्निशन को बिल्ड करने की बात जब करते हैं तो हमें पता है कंस्ट्रक्टिविज्म क्या है, लेटेस्ट अप्रोच है, तभी तो हम आज की थियरीज में, आज की पॉलिसीज में यूज कर रहे हैं पियाजे और वायगोत्स्की को इतना कि हम चाह रहे हैं कि बच्चा एक्टिव होकर के सीखे। बात सही है या गलत है बताओ फटाफट से। बिल्कुल सही है, लाइक शेयर भी कर दो फिर इसी बात पे। तो अगर हम बात करते हैं कॉन्टेम्परेरी थियरिस्ट यानी आज के समय के थियरिस्ट, तो फियरफुल बनाएंगे सीखने की प्रोसेस को, थ्रेटनिंग बनाएंगे दिमाग के डेवलपमेंट को, इनएक्सेसिबल यानी जहां तक आप पहुंच ही ना पाओ, एक्सक्लूसिव कुछ ही लोगों के लिए, डिडैक्टिक होता है कि रटवा दिया, पहले डेफिनेशन दी और फिर रट्टे लगवाए, टेक्स्ट बुक सेंटर सेंट्रिक नहीं, लर्नर सेंट्रिक, यानी बच्चे को एक्टिव रखना है। तो एक ही पॉजिटिव उत्तर है बच्चों, बच्चे के पक्ष में है, वो है print rich and resourceful environment. Print rich क्या है, हम एक बात करते हैं बिल्डिंग एज लर्निंग एड, बाला कहते हैं इसको, शैतान का साला नहीं है, दिस इज बाला बोले तो बिल्डिंग एज लर्निंग एड, यानी बिल्डिंग को ही एक लर्निंग एड के रूप में यूज कर रहे हैं। ये क्या है, प्रिंट रिच एनवायरनमेंट का उदाहरण हो गया कि बच्चा एक्टिव है और सीख रहा है। इस दीवार पे कोई चार्ट बना हुआ है, उस दीवार पे ग्रहों की पिक्चर बनी हुई है, है ना। हम अगर बात कर रहे हैं गेट खोल रहे हैं तो नीचे एंगल का कुछ सिखाने के लिए बना हुआ है। तो पूरी जो बिल्डिंग है वो ही अपने आप में लर्निंग एड का काम कर रही है। अगर आप सीढ़ियों से जा रहे हैं तो सीढ़ियों पे लिखा हुआ है टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो एनवायरमेंट जो है वो प्रिंट रिच है, बच्चा एनवायरमेंट से ही बहुत सारी चीजें सीख जाता है। तो यही बात कौन करेंगे, पियाजे भी करेंगे, वायगोत्स्की भी करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा क्या कहता है क्वेश्चन नंबर फोर, समझते हैं कहानी क्या है। According to social cognitive views of learning, देखिए social cognitive views of learning, अगर कॉग्निटिव व्यूज की बात कर रहा है, स्टूडेंट्स लर्न बेस्ट, यानी सोशल कॉग्निटिव या सोशल जहां भी आ गया मतलब समाज के साथ अंतःक्रिया सीखने करके सीखने की बात हो रही होगी, यानी समाज में, समाज मतलब ग्रुप में लोगों के साथ एक्टिविटी करके सीखने की बात हो रही होगी। बात सही है या नहीं है? According to social cognitive views of learning, students learn best by, बच्चा पैसिव नहीं हो सकता, बच्चे को एक्टिव रखना है हमें, ठीक है ना। पैसिवली इमिटेट अडल्ट्स बिल्कुल भी नहीं। बेंड्यूरा भी सोशल लर्निंग की बात करते हैं, बट उनका क्वेश्चन ऑब्जर्वेशनल लर्निंग की फॉर्म में आएगा, ऐसे नहीं, और वो पैसिव रखने की बात नहीं करते। जो समाज में एक्टिविटी की बात कर रहा है वो बच्चे को निष्क्रिय थोड़ी करेगा कि उसको बैठ बिठा दो और रट्टे लगवाओ। बच्चा निष्क्रिय नहीं हो सकता, ये सबसे बड़ा नेगेटिव वर्ड है। बच्चा एक्टिव होता है, पैसिव नहीं रखना बच्चे को। Actively engaging with their environment, ये पॉजिटिव लग रहा है हमें कि बच्चा एक्टिवली एंगेज करेगा। Overt conditioning of behaviour, no conditioning, क्योंकि ये व्यवहारवादी थॉट है। रट्टा नहीं लगवाना, memorisation of decontextualised information, contextualised होनी चाहिए इंफॉर्मेशन, डीकॉन्टेक्सुअलाइज्ड यानी संदर्भ में होनी चाहिए, उसके रियल लाइफ से जुड़ी हुई होनी चाहिए। डीकॉन्टेक्सुअलाइज का मतलब है उसके जीवन से उस इंफॉर्मेशन का कोई संबंध नहीं है, बस मेमोराइज करा रहे हैं, रट्टे लगवा रहे हैं। तो आंसर क्या सही होगा? Actively engaging with their environment, अपने वातावरण से सक्रिय संलग्नता द्वारा बच्चा सामाजिक संज्ञानात्मक परिप्रेक्ष्य में सीखता है, अपने एनवायरमेंट में अन्योन्य क्रिया करके, अंतः क्रिया करके। ठीक है बात। अभी देख रहे हैं आप चार क्वेश्चन एक ही शिफ्ट के हैं। अब आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़िए और जवाब दीजिए। Who among the following also known as social constructivist theorist, यानी निम्न में से किसे सामाजिक रचनावादी सिद्धांतिक या सिद्धांतकार के रूप में भी जाना जाता है। अभी शुरुआत में ही मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट एक ही व्यक्ति हैं, कौन है बताओ? बीएफ स्किनर है, ये तो व्यवहारवादी हैं, बिहेवियरिस्ट हैं, वो भी रेडिकल बिहेवियरिज्म की बात करेंगे, बिल्कुल हार्डकोर बिहेवियरिस्ट, ठीक है ना। जैसे प्याजे हार्डकोर रेडिकल क्या है, कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं। लॉरेंस कोहलबर्ग, इनका यहाँ पे कोई योगदान नहीं है, ये कॉग्निटिव, कॉग्निटिव एस्पेक्ट से प्याजे से इंस्पायर्ड है, मॉरल लर्निंग की थियरी है, ना कि इनका इस बात से कोई संबंध है। जेपी गिलफर्ड इंटेलिजेंस की बात करते हैं, ठीक है ना, जो कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट थिंकिंग की बात करने वाले जॉय पॉल गिलफर्ड ही हैं। आंसर सिर्फ एक ही है, Lev Vygotsky, सामाजिक रचनावादी के समाज में बच्चा ज्ञान का सृजन करेगा एक्टिविटी करके, ये कहते हैं Lev Vygotsky. सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज के थ्रू, ये तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं एससीएल। धन्यवाद रजनी शर्मा आपके कॉम्प्लीमेंट के लिए शर्ट पे, ठीक है, आपको गिफ्ट कर देंगे। और बताइए, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए फटाफट से समझिए क्या है कहानी। The students in a class are working in groups, यानी एक क्लास के अंदर बच्चे जो हैं स्टूडेंट्स वो ग्रुप्स में यानी समूहों में काम कर रहे हैं, दो दो चार चार के ग्रुप बने हुए हैं। टू अंडरस्टैंड अ कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं। When teacher observes that all members of a group are not able to move further in their understanding, यानी जब टीचर ने ये नोटिस किया कि ग्रुप में पांच बच्चे हैं तो उनमें से तीन बच्चों को कोई चीज समझ नहीं आ रही या दो बच्चों को साथ साथ समझ में नहीं आ रही, बाकी के तीन बच्चे आगे निकल जा रहे हैं। अब क्या करे teacher? Teacher helps them by giving prompts. तो टीचर ने प्रॉम्प्ट देना शुरू किया, क्यूज देना शुरू किया, हिंट देना शुरू किया, जहां पे अटक रहे हैं वहां पे थोड़ा सा बताया। Then leaves them again on their own, थोड़ा सा हिंट दिया कि बेटा इसको ना ऐसे कर लो, तो बच्चों को समझ आ गया, हाँ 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 अब समझ आ गया मैम। फिर वो अपने साथी से बात करेगा, अपने दोस्त से बात करेगा, ग्रुप में खुद से एक्टिविटी करेगा, तो टेम्परेरी हेल्प दे दी बच्चे को, ठीक है ना। ये कौन सा कॉन्सेप्ट है ये जो टेम्परेरी हेल्प देने का है? टीचर ने खुद से नहीं सॉल्व कर दी सारी प्रॉब्लम, सॉल्व करने में मदद दी है। तो मदद दी है का मतलब कंडीशनिंग होती है नहीं, पैसिव इमिटेशन होता है, बच्चा तो पैसिव है ही नहीं, यहाँ बच्चा एक्टिव है। रटना होता है बिल्कुल भी नहीं, स्कैफोल्डिंग होता है टेम्परेरी मदद का मतलब पाड़ या टेम्परेरी हेल्प कहते हैं स्कैफोल्डिंग को। जैसे स्कैफोल्डिंग मान लो सीढ़ी की तरह है कि आपकी हाइट है छह फीट, आपको नौ फीट की ऊंचाई पे जाना है, अपनी टंकी साफ करनी है घर की, तो आपको एक सीढ़ी का इस्तेमाल करना पड़ेगा उस तीन फीट की दूरी को कवर करने के लिए। तो ये क्या हो गया बेसिकली, वो है स्कैफोल्डिंग, टेम्परेरी हेल्प। सीढ़ी लगाए नहीं घूमते रहते हैं आप, जैसे ही चढ़ जाते हैं सीढ़ी का काम खत्म हो जाता है। समझ पा रहे हो बात को, क्लियर है? और सीढ़ी पे चढ़ना भी खुद ही पड़ेगा, सीढ़ी आपको उठा के नहीं ले जाएगी छत पे, तो मतलब टेम्परेरी हेल्प है।
क्लियर है बात? चलिए बहुत बढ़िया। कोई कह रहा है आपने क्लास के शुरू में हिंट दे दिया था इसलिए सही हो रहे हैं, बस यही है कि समझ में आ गया इसका मतलब। वो हिंट देने का मतलब यही है कि समझ में आ जाए, थोड़ा आइडिया हो आपको। अब एक और क्वेश्चन है, development of language and thought, यानी भाषा और विचार के विषय में क्या विचार है वायगोत्स्की का, भाषा एवं विचार के विषय में क्या विचार है वायगोत्स्की का, ये पूछा है। जेडपीडी बताएंगे, टेंशन लो, टेंशन ना लो, वायगोत्स्की से संबंधित सारे कॉन्सेप्ट आपके इस क्लास के अंत तक सही से समझ में आपको आ जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। देखिए, भाषा एवं विचार या भाषा एवं चिंतन की जब हम बात कर रहे हैं, लैंग्वेज एंड थॉट की जब हम बात कर रहे हैं, तो कैसे occurs independent of each other, यानी भाषा अलग चलती है, विचार अलग चलता है, दोनों का आपस में कोई रिश्ता नहीं है। Occurs independent of the socio cultural context, यानी सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ से स्वतंत्र होते हैं। मतलब भाषा और विचार कुछ और ही होगी। अगर मैं भारत में रह रही हूं तो मेरी भाषा हिंदी होगी ही नहीं, मुझे तो हिंदी के बारे में पता ही नहीं है कुछ, कैसे बोलते हैं। ये इसका मतलब यही है जो ये लिखा हुआ है कि occurs independent of the socio cultural context, यानी सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ से स्वतंत्र होता है। स्वतंत्र का मतलब जिस संस्कृति में आप रह रहे हैं, जिस समाज में आप रह रहे हैं, उस समाज से आपकी भाषा का और आपके विचारों का कोई ताल्लुक नहीं है। भैया हमारे तो एग्जाम्पल्स भी, हमारी भाषा भी, हमारे विचार भी, सब कुछ प्रभावित होता है जिस संस्कृति में हम रहते हैं। कैसे लॉकडाउन में रामायण चल रही थी तो आप उस तरह से सोच रहे थे, हमने क्या देखा है बड़े हुए, बड़े होते हुए हमारे टीवी में, हमारे न्यूज पे, वो भी हमारी संस्कृति हमारी भाषा से प्रभावित है। तो हम ये नहीं कह सकते कि भाषा का और संस्कृति का कोई रोल नहीं है हमारी लैंग्वेज और थॉट पे, ये तो एकदम खराब बात हो जाएगी। Is inter related since they interact in myriad ways to influence each other, यानी एंडलेस वेज में वो क्या है, इंटरेक्ट करते हैं। आप जिस लैंग्वेज का प्रयोग कर रहे हैं सोचने में और जिस कल्चर से इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही है, वो दोनों मिलकर के एक समझ बना रहे हैं आपकी। बात तो सही लग रही है। Is influenced by heredity only, not environmental factors. ऐसा कैसे हो सकता है कि लैंग्वेज, अगर आप बच्चे को बचपन से एक वैक्यूम में, एक बंद जगह में रख दीजिए जहां उससे कोई बात नहीं करता, क्या वो हेरिडिटी की वजह से लैंग्वेज सीख जाएगा? नहीं सीख पाएगा, वो बन जाएगा मोगली। मूवी देखिए ना, तो वो फिर जंगल की ही भाषा में बात करेगा, अगर उससे कोई बात ही नहीं करता कभी तो वो कहां से भाषा सीख जाएगा। तो सोसाइटी का भी बहुत बड़ा रोल है, सिर्फ हेरिडिटी का नहीं है लैंग्वेज में कि एनवायरमेंट का कोई रोल ही नहीं है, है ना। तो ये दोनों तो हट गए। अब occurs independent of each other, देखिए वायगोत्स्की ये कहते हैं, कई लोगों को ये गलतफहमी है कि लैंग्वेज एंड थॉट का कोई आपस में रिश्ता नहीं है। लैंग्वेज एंड थॉट क्या होते हैं, इंटर रिलेटेड होते हैं। क्या होते हैं, इंटर रिलेटेड होते हैं, इंटरडिपेंडेंट होते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जिस भाषा को आप जानते हैं उस भाषा में आपके विचार आते हैं और जो आपके विचार आते हैं वो भाषा को प्रभावित करते हैं। तो लैंग्वेज एंड थॉट जो है ये इंटर रिलेटेड है। बस वायगोत्स्की क्या कहते हैं, शुरुआत के जीवन में कुछ साल तक ये पैरेलल चलते हैं। पैरेलल मतलब समानांतर चलते हैं, इंडिपेंडेंट चलते हैं, बाद में जाकर के मर्ज हो जाते हैं, है ना। तो हम ये नहीं कह सकते कि पियाजे वायगोत्स्की ने ये कह दिया कि लैंग्वेज और थॉट का कोई रिश्ता नहीं है, है, ठीक है ना। तो लैंग्वेज एंड थॉट बिल्कुल इंटरडिपेंडेंट हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो उस हिसाब से हम क्या कहेंगे कि is interrelated since they interact in myriad ways to influence each other. Myriad ways का मतलब क्या है? असंख्य, एंडलेस वेज में एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जो भी आप भाषा जानते हैं, जिस भी कल्चर में आप रहते हैं, जो विचार आपके दिमाग में आएंगे उस भाषा से संबंधित आएंगे। इंग्लिश बोलने वाला व्यक्ति एक तरह से सोचेगा, हिंदी बोलने वाला व्यक्ति एक तरह से सोचेगा, यानी लैंग्वेज इन्फ्लुएंसेस आर थॉट्स। ये ली वोर्फ का भी कॉन्सेप्ट है, एक व्यक्ति है ली वोर्फ, तो लैंग्वेज का इंपैक्ट होता है हमारी थॉट पे, वो भी यही बात कहते हैं। एक नंबर में क्वेश्चन वो भी पूछा जा चुका है, हालांकि लैंग्वेज वाले चैप्टर में हम इसको और अच्छे से कर लेंगे। एक दूसरे से परस्पर जुड़ा हुआ है विचार और भाषा, दोनों एक दूसरे को असंख्य रूप में प्रभावित करते हैं, जो हमें पता भी नहीं है कि किस किस तरीके से प्रभावित कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 पे आते हैं। Lev Vygotsky suggested that cognitive development is a product of, किस चीज का गुणनफल है संज्ञानात्मक विकास एज पर वायगोत्स्की? बताइएगा फटाफट से और फिर हम आगे बढ़ेंगे। Lev Vygotsky suggested that cognitive development is a product of dash, यानी वायगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास किसका प्रोडक्ट है? 94% लोग सी उत्तर दे रहे हैं। जेनेटिक, देखो जेनेटिक्स को तो इन्होंने इग्नोर ही कर दिया वायगोत्स्की ने, इस बात पे तो इनकी आलोचना होती है कि बायोलॉजिकल एस्पेक्ट को ध्यान में नहीं रखते, इनके लिए जेनेटिक्स मैटर नहीं करते, इनके लिए एज मैटर नहीं करती, इनके लिए आप क्या इंटरेक्ट कर रहे हैं सोसाइटी और कल्चर में, उससे आपकी समझ बनेगी। मियर ऑब्जर्वेशन एंड इमिटेशन, ये नकल की बात नहीं करते, नकल की बात बेंड्यूरा करते हैं, है ना। थोड़ी बहुत ऑब्जर्वेशन नहीं, ये प्रॉपर इंटरेक्शन की बात करेंगे। सोशल इंटरेक्शन बिल्कुल सही बात है, सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, इन तीनों में से 90% चांस होते हैं कि आप वायगोत्स्की का उत्तर ढूंढ लेंगे जब भी फंसेंगे। सामाजिक संपर्कता या अंतःक्रिया या अन्योन, अन्योन्य क्रिया का प्रोडक्ट है आपका दिमाग का विकास समाज में इंटरेक्शन से होता है। आइडेंटिटी फॉर्मेशन की यहाँ कोई बात इन्होंने की नहीं है, उसकी बात कौन करेगा? एरिक एरिक्सन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए फटाफट से, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 9, आप पोल में भी जवाब देंगे। Who among the following believed that human activities take place in cultural settings and they cannot be understood apart from those settings? यानी निम्न में से किसका मानना है कि मानवीय गतिविधियां सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में विकसित होती हैं और उन परिप्रेक्ष्यों से हटकर उन्हें समझा नहीं जा सकता। यानी जो भी एक्टिविटी हम करते हैं वो उस हमारी संस्कृति से बहुत हद तक क्या है, इन्फ्लुएंस्ड हैं, प्रभावित हैं। और हम अगर कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, किस समाज में किस कल्चर में क्या सही और क्या गलत है, अगर इस बात को हम हटा देंगे कि आप किस संस्कृति से आ रहे हैं तो सही और गलत बदल जाएगा। तो हम सही और गलत को या जो भी हमारी एक्टिविटीज हैं, हमारी अंडरस्टैंडिंग है, उसको यदि अपने कल्चर से बिल्कुल अलग ही कर दें तो समझना मुश्किल हो जाएगा। यानी हम अपने संज्ञान को, अपनी समझ को कल्चर से अलग नहीं कर सकते। कौन ये बात कहेगा? आपको पता है एक ही व्यक्ति है जो सोसाइटी, कल्चर और लैंग्वेज को लेके क्या है, एकदम प्रेम में है, है ना। कौन है वो व्यक्ति? Lev Vygotsky, ठीक। क्या है? Lev Vygotsky. ना तो ब्रूनर ऑजुबेल ने मीनिंगफुल लर्निंग दी है, कोई भी ना पियाजे सोसाइटी को उतना महत्वपूर्ण मान रहे हैं, लेकिन वाइगोत्स्की बहुत ज्यादा मान रहे हैं। तो D option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 10 पर, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है भाई? As per Lev Vygotsky dash plays a very important role in cognitive development, यानी वाइगोत्स्की के अनुसार डैश का संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण योगदान है। कौन है वो डैश? अब आप खुद से निकालिए, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, देखिएगा। तो अनुबंधन है यानी कंडीशनिंग है, कंडीशनिंग की बात व्यवहारवादी करते हैं, ये है कंस्ट्रक्टिविस्ट यानी रचनावादी, ये बात नहीं करेंगे कंडीशनिंग की, चाहे पियाजे हो वाइगोत्स्की हो। और इवन आपके पूरे पेपर में कंडीशनिंग की बात एज सच होती नहीं है, क्योंकि व्यवहारवादी सीटेट में पूछे ही नहीं जाते, ठीक है ना। रीइंफोर्समेंट अगेन ये भी व्यवहारवादी कॉन्सेप्ट है। कल्चरल कॉन्टेक्स्ट, हाँ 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 सुंदर लग रही बात हमें, ऊपर से वाइगोत्स्की, सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, इन तीनों में से कुछ फंस जाएगा। स्कीमा की बात तो पियाजे कर रहे हैं, वाइगोत्स्की तो नहीं कर रहे हैं, ठीक। तो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट जो है यानी सामाजिक जो सांस्कृतिक परिवेश है वो हमारे संज्ञानात्मक विकास को बहुत हद तक प्रभावित करता है। जिस संस्कृति में हम रहते हैं, जिन लोगों में हम रहते हैं, जो ग्रंथ हम पढ़ रहे हैं, जिस धर्म से हम हैं, बेसिकली ये सब चीजें प्रभावित कर रही हैं। तो C option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11 पर। ये है थोड़ा सा छोटा क्वेश्चन, क्या पूछता है? A classroom built on Vygotskian principles, यानी वाइगोत्स्की के सिद्धांतों पर बनी बना कक्षा कक्ष कैसा होगा, या जिस क्लास में वाइगोत्स्की के सिद्धांतों को महत्व दिया जाएगा उस क्लास में क्या जरूरी बन जाएगा। रेसिटेशन एंड रिकॉल, देखिए रेसिटेशन और रिकॉल अच्छा नहीं माना जाता। रेसिटेशन एक बार को चलो कविता का आप वाचन कर रहे हो समझ में आता है, बट रटना हो गया। रिकॉल मतलब आपने कोई नंबर याद किया था, आप उसको डेफिनेशन याद की थी उसको बता रहे हैं, तो इसमें तो बच्चा एक्टिव नहीं है। जहां पियाजे वाइगोत्स्की आते हैं वहां बच्चे को एक्टिव रहना जरूरी है, और रटने में बच्चे को एक्टिव हम नहीं मानते। कोलैबोरेटिव लर्निंग यानी कोलैबोरेटिव मतलब सहयोगात्मक अधिगम, सहयोग के लिए क्या होगा, दो या दो से अधिक लोग लगेंगे तभी तो सहयोग हो पाएगा, यानी ग्रुप में सीखने की बात हो रही है। और ग्रुप किसका पार्ट होता है? सोसाइटी का, तो सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, ठीक। Use of rewards and punishment again आपको याद रखना है, ये भी बिहेवियरिस्टिक प्रिंसिपल्स हैं। कंडीशनिंग ऑफ रिस्पॉन्सेज अगेन आपको ध्यान रखना है, कंडीशनिंग की बात ना पियाजे करेंगे ना वाइगोत्स्की करेंगे, इवन आपके पेपर में कंडीशनिंग का कोई पॉजिटिव ताल्लुक है ही नहीं, ठीक। तो सहयोगात्मक सीखने मतलब वो क्लास जिसमें टीचर या जो सिद्धांत है वो वाइगोत्स्की का फॉलो किया जाएगा, वहां ग्रुप में सीख रहे होंगे लोग, एक दूसरे की सहायता करके, कोलैबोरेट करके, कोऑपरेट करके, असिस्टिव लर्निंग हो रही होगी, एक दूसरे को असिस्ट कर रहे होंगे। B option. Question नंबर 12 देखिए, constructivist, constructivism as a theory यानी संरचनावाद या रचनावाद एक थियरी के रूप में जब हम देखते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आपकी सारी पॉलिसीज, एनसीएस सभी आज के समय में हम सबसे ज्यादा इसी को फॉलो करते हैं, क्योंकि बच्चा कंस्ट्रक्शन करता है इस स्कूल ऑफ थॉट में, स्कूल ऑफ साइकोलॉजी में क्या करता है, ज्ञान का सृजन करेगा, तभी कंस्ट्रक्टिविज्म नाम है। कंस्ट्रक्ट करने वाला, रचनात्मकतावाद, जहाँ रचना करेगा बच्चा ज्ञान की, तो बच्चे का एक्टिव होना जरूरी है, तभी तो कंस्ट्रक्शन करेगा। Emphasizes the role of the learner in constructing his own view of the world, यानी सीखने में अधिगमकर्ता की भूमिका को महत्वपूर्ण मानता है, जिससे वह संसार के बारे में खुद समझ बनाता है। यानी बच्चा एक्टिव है, बच्चा एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करेगा, दुनिया में रह करके अपनी समझ को विकसित खुद करेगा। बात तो सही है, पॉजिटिव बात है, बच्चा एक्टिव है, और ज्यादातर क्वेश्चन हमें पता है जहाँ बच्चा एक्टिव होता है वो सही होता है। एम्फेसाइजेस ऑन मेमोराइजिंग, ये मेमोराइजिंग शब्द, रिकॉल शब्द, ये सब रटंत विद्या की तरफ लेके जाते हैं, है ना, कि जानकारी के स्मरण व उसके प्रत्यास्मरण की परीक्षा पर जोर देता है कि रट्टे लगाओ और उसको उड़ेल दो, उल्टियाँ कर दो उसकी, कहाँ, पेपर पे, लिटरली नहीं मेटाफोरिकली, कि आप जो भी रट्टे लगाए उसको पेपर पे लिख करके आ गए। यही हमारा सिस्टम चला आ रहा था, जिसको बदलने की कोशिश अब हो रही है। फिर आते हैं सी ऑप्शन पे, emphasizes on the dominant role of the teacher, यानी शिक्षिका की प्रभुत्व भूमिका पर जोर देता है, यानी टीचर डोमिनेंट है। भैया डोमिनेंट यहाँ किसी को नहीं होना, यहाँ बच्चे को सेंटर में रखना है, टीचर और बच्चे दोनों एक्टिव रहेंगे कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, both are active in a constructivist classroom. Focuses on the role of passive imitation, बच्चा निष्क्रिय नहीं हो सकता, बच्चे का एक्टिव होना जरूरी है, अदरवाइज गलत जा रहे हैं फिर हम। तो सीखने में अधिगमकर्ता की भूमिका को महत्वपूर्ण मानता है संरचनावाद। संरचना का मतलब ये रचना करेगा बच्चा स्वयं से एक्टिव होकर के। तो A option is the right answer. ये चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच की तरफ लेके जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा, कुछ ज्यादा ही आगे निकल गए हम। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, Lev Vygotsky suggested that children's cognitive development, development यानी बच्चे का संज्ञानात्मक विकास is dash by interactions with people who are more capable, यानी Lev वायगोत्स्की के अनुसार बच्चों की संज्ञानात्मक क्षमता पर अपने से अधिक योग्य व्यक्तियों के साथ अंतःक्रिया का क्या प्रभाव पड़ता है। यानी अगर मैं अपने से ज्यादा समझदार लोगों के साथ रहती हूँ तो मेरा संज्ञान बेहतर होगा या नहीं होगा। भाई कहा जाता है ना, you are the average of five people you live with और यू लिव अराउंड, मतलब आप क्या हैं, औसत हैं उन पाँच लोगों का जो सबसे क्लोज आपके रहते हैं, है ना। तो वो कैसे हैं भाई, अगर आप अपने से मूर्ख लोगों के साथ रहेंगे तो आप उस तरफ जाएँगे, और अगर आप अपने से समझदार लोगों की तरफ साथ रहते हैं तो वो आपको उस तरफ लेकर के जाएँगे, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, Lev वायगोत्स्की सजेस्ट करते हैं कि चिल्ड्रंस कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी बच्चे का जो संज्ञान है is dash by interactions with people who are more capable, कैसा होता है उन लोगों के साथ अंतःक्रिया करने पे जो उनसे ज्यादा योग्य हैं, यानी वो व्यक्ति जो मुझसे ज्यादा जानता है उससे मुझे फायदा होगा नुकसान होगा, नॉट इंपैक्टेड कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नेगेटिवली इंपैक्ट होगा, फैसिलिटेटेड या फिर डिक्रीज्ड। तो वायगोत्स्की तो भाई कहेंगे कि फैसिलिटेट होगा अगर बच्चा सुसाधित होगा, संज्ञान जो है वो बेहतर होगा यदि अपने से ज्यादा कैपेबल लोगों के साथ आप हैं या बच्चा इंटरेक्ट करता है, अंतःक्रिया करता है। इनको मोर नॉलेजेबल अदर भी कह सकते हैं, यानी ज्यादा जानने वाले अन्य। भाई मेरा एक दोस्त जिसको मैथ्स अच्छे से आता है और मुझे इंग्लिश अच्छे से आती है, तो वो मुझसे मैथ्स सीख पाएगा, मैं उससे इंग्लिश सीख पाऊँगी। ये क्या हुआ, ये हुआ फैसिलिटेशन, सुविधा होगी, सुसाधित होगा ज्ञान कैपेबल लोगों के साथ रहने से। तो C option is the right answer, यही वायगोत्स्की कह रहे हैं।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 14। क्या कहता है question नंबर 14? According to Lev Vygotsky learning, यानी वायगोत्स्की के अनुसार अधिगम क्या है, बताइएगा। पहला ऑप्शन है is a measurable change in behaviour, measurable change in behaviour या relatively permanent change in behaviour, ये सब व्यवहारवादी परिभाषाएं हैं। बी ऑप्शन है can not be separated from its social context, यानी सीखने को सामाजिक परिवेश से अलग होकर नहीं देखा जा सकता, यानी जिस समाज, जिन लोगों में आप रह रहे हैं, जिस संस्कृति में आप हैं, अधिगम भी उससे प्रभावित 100% होगा, ऐसा वायगोत्स्की मानते हैं। We can not separate learning and learning from its social context, ऐसा वायगोत्स्की कहेंगे। बात तो सही है। सी ऑप्शन पढ़ लेते हैं, depends on positive and negative reinforcement, reinforcement conditioning, ये वाले पॉइंट्स तो हटा ही दीजिएगा जब भी आप पियाजे वायगोत्स्की सॉल्व कर रहे हो। फिर आता है D option, includes attention, attentional processes and stores of memory, यानी मेमोरी में भर लो अटेंशन दे करके, इसको रटना कहते हैं, ठीक है ना। तो बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव कहाँ है? यहाँ के जो आपकी लर्निंग है उसको can not be separated from its social context, आप सामाजिक संदर्भ से नहीं हटा सकते, समाज में अन्योन्य क्रिया करने से ही लर्निंग होती है, इसको अलग नहीं किया जा सकता लर्निंग और इसके सोशल कॉन्टेक्स्ट को। क्या समझे, समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए, बी ऑप्शन। चलिएगा, अगर हम बात करते हैं, इसको पढ़ना था ध्यान से कि कैन नॉट बी सेपरेटेड, मतलब सामाजिक परिप्रेक्ष्य से अलग नहीं किया जा सकता। ये नहीं कह रहे हम कि सोसाइटी से सीखा नहीं जा सकता, पढ़ के गलत नहीं समझना है। क्वेश्चन नंबर 15 है, who proposed that learning occurs when child engaged in a shared activity with a more knowledgeable peer और एन अडल्ट। इसका मतलब क्या हुआ? मोर कैपेबल व्यक्ति के साथ एंगेज होकर के, अन्योन्य क्रिया करके, अंतः क्रिया करके, गतिविधियां करके। किसने प्रतिपादित किया कि सीखने की प्रक्रिया तब होती है जब बच्चे अपने से ज्यादा ज्ञान वाले समकक्षी, यानी उसकी एज के लोग भी हो सकते हैं वो, या अडल्ट्स हो सकते हैं जिनके साथ वो रहता है, साझी गतिविधियां करते हैं तो वो सीखते हैं। कौन कह रहा है मोर नॉलेजेबल अदर, स्कैफोल्डिंग, कौन कर रहा है इसकी बात? वायगोत्स्की ही कर रहे हैं ना। स्किनर को पढ़ी नहीं है, पियाजे अपनी एक्टिविटी पे ज्यादा जोर देते हैं, लॉरेंस कोहलबर्ग मॉरल डेवलपमेंट सिखा दें, बहुत है, लेकिन ये बात वायगोत्स्की कहते हैं, तभी इनकी थियोरी का नाम सोशियो कल्चरल अप्रोच है, यानी सामाजिक सांस्कृतिक उपागम है कि आप समाज और संस्कृति में अपने से बेहतर लोगों के साथ मिलकर के बेहतर सीखते हैं। सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा फटाफट से, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 16? ये कहता है when a teacher leads the child to the correct answer, यानी एक टीचर जब सही उत्तर तक लेकर के जाता है बच्चे को थ्रू वेरियस प्रॉम्प्ट्स, यानी जहां जहां पे जरूरत है वहां थोड़ा हिंट दे करके, कोई एक स्टेप सॉल्व करके, रेदर देन मियर एक्सप्लेनेशन, यानी वो पूरा उत्तर नहीं बता देता है, वो हिंट्स देता है, है ना, वो हेल्प करता है बच्चे को उत्तर तक पहुंचने में। The help provided is referred to as, यानी ये जो हेल्प, ये जो मदद मिली है, इसको ये मदद क्या कहलाती है? जो टेम्परेरी हेल्प मिली है उत्तर तक पहुंचने में, उत्तर नहीं दिया टीचर ने, हेल्प की है उत्तर तक पहुंचने में। स्कैफोल्डिंग, कहलाएगा। डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन होता है, बस दिमाग में भर दिया आपने, फिर तो एक्सप्लेनेशन ही कर देते ना टीचर, हिंट की क्या जरूरत थी। कंडीशनिंग, भैया कंडीशनिंग नहीं है ये, रीइंफोर्समेंट की बात वायगोत्स्की करेंगे ही नहीं, ना कंडीशनिंग की। तो ये क्या है, स्कैफोल्डिंग है, पाड़ है, टेम्परेरी हेल्प है। क्या है, टेम्परेरी हेल्प है। इतनी बात क्लियर है हमें, कोई दिक्कत इस बात को समझने में बिल्कुल भी नहीं हो रही है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 17, फटाफट से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा, in Lev Vygotsky's theory self talk यानी खुद से बात करना, self talk that guides thinking and action is referred to dash and should be dash. तो वायगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार स्ववाक या निज वाक जो हमारी सोच व व्यवहार को दिशा देता है, यानी खुद से बात करने से क्या होता है, हमें मिलती है दिशा। दिशा मतलब कौन सी दिशा, कि हमें डायरेक्शन मिलेगी कि हमें किस डायरेक्शन में जाना है। जब हम खुद से बातचीत करते हैं किसी प्रॉब्लम में या किसी क्वेश्चन पे फंस रहे हैं तब भी, तो हमें एक दिशा मिलती है। इस खुद से बातचीत करने को निज वाक या प्राइवेट स्पीच कहते हैं। क्या कहते हैं, प्राइवेट स्पीच कहते हैं। इतनी बात हमें पता है, है ना। ये वही कौन से वाला टाइम पीरियड है, 2 से 6 वर्ष के बीच में, ठीक। शुड बी व्हाट, एनकरेज करें डिस्करेज करें, भाई जिस चीज से दिशा मिल रही है उस चीज को बढ़ावा देंगे, डिस्करेज थोड़ी करेंगे। क्या करेंगे, एनकरेज करेंगे, यानी बढ़ावा देंगे। तो प्राइवेट स्पीच कहते हैं इसको, खुद से बात करने को, और ये एनकरेज की जाती है। 2 से 6 वर्ष के बीच में ये चीज होगी। ईगोसेंट्रिक को पॉजिटिव बहुत ज्यादा नहीं माना गया, और ये पियाजे बात करते हैं इसकी, ना कि वायगोत्स्की। डिस्करेज नहीं करेंगे, इसलिए सी ऑप्शन गलत था, फर्स्ट ऑप्शन सही था इसमें। तो क्लियर बात है, A option is the right answer. ये 18 जनवरी पेपर 2 में पूछा गया है। अब आता है क्वेश्चन नंबर 18, in a socio constructivist classroom. Socio constructivist का मतलब ही है, सामाजिक रचनावादी का मतलब ही है, वायगोत्स्की की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, वायगोत्स्की की बात हो रही है। In a socio constructivist classroom the teacher is dash and the tables and desks are dash to facilitate group work. यानी एक सामाजिक रचनात्मक कक्षा शिक्षक को डैश और सामूहिक कार्य को सुगम बनाने के लिए मेज व कुर्सी ऐसी होनी चाहिए। भैया टीचर कैसा होगा एक सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में? कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम है, इसका मतलब बच्चे एक्टिव होंगे। बच्चे एक्टिव होंगे का क्या मतलब हो गया, बच्चे भी एक्टिव होंगे और टीचर भी एक्टिव होगा, दोनों एक्टिव होंगे। तो सबसे पहले हमें देखना है टीचर इज डिक्टेटर नहीं, फैसिलिटेटर होता है, डिक्टेटर नहीं हो सकता। ये दोनों ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिए, हटा दिए, रिमूव कर दिए। टीचर होगा मोबाइल या फिर डायनेमिक कह सकते हो या फिर एक्टिव भी कह सकते हो। मोबाइल का मतलब है मोबाइल कहां से बना भाई, मोबाइल कहां से बना? पहले लैंडलाइन होते थे, एक जगह रखे थे। मोबाइल का मतलब है जो इधर से उधर जा सके, डायनेमिक है, चेंज किया, किया जा सकता है उसको। तो मोबाइल है, टीचर एक्टिव है। क्लियर है बात? तो टीचर मोबाइल है and the tables and desk, Jin table और डेस्क पे वो बैठा हुआ है बच्चा वो भी मूवेबल है, उनकी भी दिशा चेंज की जा सकती है, वो फिक्स्ड नहीं है कि अब आगे पीछे जा ही नहीं सकते हैं उन टेबल और डेस्क के साथ। तो गतिशील हैं और जिन्हें मूव किया जा सकता है, बेसिकली चेंजेबल है। तो A option is the right answer, fixed नहीं होंगी।
क्वेश्चन नंबर 19 देखिए फटाफट से और जवाब दीजिए। Which of the following statements does not support a belief in socio-constructivist perspective of learning? यानी निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीखने के सामाजिक रचनात्मक परिप्रेक्ष्य में विश्वास का समर्थन नहीं रखता? यानी ये कह रहा है सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट, यानी जो वायगोत्स्की की अप्रोच है उसको सपोर्ट ही नहीं कर रहे। भाई सबको एक टीचर का समझ में भी नहीं आता है ना, और सबको एक व्यक्ति पसंद भी नहीं होता, ठीक है ना। जो आपका फेवरेट व्यक्ति होगा हो सकता है किसी के लिए वो दुश्मन हो, पसंद भी ना हो उसको, शक्ल देखना भी पसंद ना हो। तो अगर एक ऐसा सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव है, ये किसी को पसंद ही नहीं है, यानी सामाजिक रचनावादी जो पर्सपेक्टिव है, जो वायगोत्स्की कह रहे हैं कि भैया ऐसे सीख लो, समाज में एक्टिविटी करके सीख लो, कोई दूसरा व्यक्ति है जो उसको मानता नहीं है, सपोर्ट नहीं करता। अब उसका क्या पर्सपेक्टिव होगा या किस ऑप्शन को देख के आप ये कह पाएंगे कि वायगोत्स्की को सपोर्ट नहीं करता या सामाजिक संरचनावाद को सपोर्ट नहीं करता। पहला ऑप्शन है children should receive qualitative feedback on their responses, बच्चा जहां एक्टिव है इसका मतलब सपोर्ट करता है, है ना। Teacher should make children aware of the inconsistencies in their thinking through questions, questioning, यानी बच्चों को बताना चाहिए शिक्षक को प्रश्न पूछने के दौरान कि उनकी सोच में कहां थोड़ी सी दिक्कत है, प्रॉब्लम कहां हो रही है, गैप्स कहां आ रहे हैं। सही बात है, यहाँ पे भी फीडबैक मिल रहा है बच्चे को। Teachers should ask questions to bring out children's misconceptions and prompt them to think on their own thinking. Misconception क्या हो सकते हैं बच्चों के, कोई एक गलत पता हो उन्हें किसी कॉन्सेप्ट के बारे में। जैसे कि मैं बार-बार एग्जांपल देती हूँ, बच्चे को लगता है कि water is not colourless, water का जो रंग है, पानी का जो रंग है वो तो हरा होता है क्योंकि उसने तालाब देख लिया है। तो ये क्या हो गया, मिसकॉन्सेप्शन हो गया बच्चे का। जब आप डिस्कशन करेंगे कि वाटर is colourless, तब जाके चर्चा में ये बात आएगी, तो इस पर चर्चा होनी चाहिए। एक्टिव है बच्चा, तीनों ऑप्शन में बच्चे एक्टिव हैं, जहां बच्चे एक्टिव हैं वो कैसे सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट नहीं होगा, बिल्कुल होगा। Children should take on a passive role, बच्चे को पैसिव बना दिया, बस समझ जाओ कहानी खत्म हो गई। ये वायगोत्स्की को या पियाजे को या एक अच्छे चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम को, प्रोग्रेसिव एजुकेशन को सपोर्ट नहीं करेगा, इंडिविजुअल डिफरेंसेस को सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि बच्चे का एक्टिव होना सबसे जरूरी है आज के शिक्षा प्रणाली में, ठीक है ना। तो शिक्षण प्रक्रिया के दौरान बच्चों को निष्क्रिय भूमिका निभानी चाहिए, ये एकदम खराब बात है। बच्चे निष्क्रिय नहीं हो सकते, बच्चे क्या होंगे, एक्टिव होंगे, तूफानी होंगे, ठीक है ना। Children learn through interaction with others who are more knowledgeable, यानी बच्चे उन लोगों के साथ इंटरेक्ट करके, अंतःक्रिया करके, बातचीत करके सीखते हैं जो उनसे ज्यादा जानते हैं। बात तो सही है। This view of learning is correct in the light of dash theory given by dash, यानी कि ये जो बात है, जो पर्सपेक्टिव है, ये जो व्यू ऑफ लर्निंग है, ये किसके कॉन्टेक्स्ट में सही है? सोशियो कल्चरल अप्रोच के कॉन्टेक्स्ट में सही है, जो थियरी गिवन बाय किसके द्वारा, Lev Vygotsky के द्वारा। सोशियो कल्चरल थियरी पियाजे ने तो दी नहीं है, तो यहां तक तो सही थी बात, यहां पे गलत हो गई। साइकोडायनामिक थियरी सिगमंड फ्रॉइड, कोई उन्होंने इस तरह की बात नहीं की, और एजुकेशन में उसको हम बहुत ज्यादा अप्लाई कर भी नहीं पाते हैं साइकोडायनामिक को। बिहेवियरिस्टिक और बी एफ स्किनर जी नहीं, वो बात समाज में या मोर नॉलेजेबल अदर की बात नहीं करने वाले। तो हम ये कहेंगे कि Lev Vygotsky का जो सिद्धांत है जिसमें सामाजिक अंतःक्रिया की हम बात कर रहे हैं, ये Lev Vygotsky का सिद्धांत है जिसको सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत कहेंगे। तो A option is the only right answer over here. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर है 21। आसान क्वेश्चन है यार, बस पढ़ के समझने की बात है। In accordance with Lev Vygotsky, यानी Lev Vygotsky के according ideas of cognitive development a teacher should, एक शिक्षक को क्या करना चाहिए अगर वो वायगोत्स्की के सिद्धांतों को मानता है कि बच्चा समाज, संस्कृति और भाषा के माध्यम से सीखता है। Minimise the interaction among students, भैया बच्चे को तो ज्यादा एक्टिव रखेगा, जब समाज और संस्कृति और लैंग्वेज के द्वारा इन सब में इंटरेक्ट करेगा तभी तो सीखेगा। ये कह रहे हैं इंटरेक्शन ही रोक दो, बच्चे को बात ही मत करने दो एक दूसरे से। Restrict the use of cultural tools, restrict क्यों करेंगे भाई, हैं? कल्चरल टूल्स को बढ़ावा देंगे ये कह रहे हैं, बाधित कर दीजिए। फिर आता है C option, provide scaffold to students to reach their best potential. भाई बच्चे को हम मदद देंगे ताकि जो भी उसमें क्षमता है वो अपनी बेस्ट क्षमता तक पहुंच सके। बात एकदम बढ़िया है। देखो अंशु कह रहे हैं ऐसे लोग चाहिए हमको, कह रहे हैं मैडम जी आप कराओ 12 बजे तक हम तैयार हैं। वेरी गुड, यही अप्रोच रहेगी तो मजा आएगा ही लर्निंग में भी और लाइफ में भी। सांस्कृतिक दृष्टांतों का उपयोग बाधित करना जो है एकदम गड़बड़ बात हो गई, नेगेटिव है ये बात, है ना। क्या है ये? नेगेटिव बात है। प्रोवाइड्स स्कैफोल्ड यानी विद्यार्थी को उसके अभिष्टतम गुणों को प्राप्त करने के लिए, यानी जो भी उसका हाईएस्ट पोटेंशियल है, जहां तक भी वो पहुंच सकता है उसके लिए मदद दो, बच्चे को सहयोग दो ताकि वो सीख जाए। बात तो एकदम सही है। प्रैक्टिस रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट, जहां आ जाए आप कंस्ट्रक्टिविज्म से, आपके पेपर से इसका कोई रोल नहीं है, रिवॉर्ड पनिशमेंट को बहुत बढ़िया हम नहीं मान रहे। C option is the right answer. बच्चा जहां एक्टिव होकर के सीखे वो बेस्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड देखिए, ये भी सेकेंड फरवरी का पेपर है 2023 में। A classroom where students are encouraged for pair assignments, यानी पेयर का मतलब समझते हो ना, दो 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 बच्चों के पेयर बने हुए हैं, या फिर ग्रुप वर्क, चार चार बच्चों का ग्रुप, तीन तीन बच्चों का ग्रुप है। डिस्कशन is characterised by, मतलब क्या है, ऐसी एक कक, एक ऐसी कक्षा जहां विद्यार्थियों को जोड़ीदार प्रदत्त कार्य, समूह कार्य और चर्चाओं में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, उन कक्षाओं की क्या विशिष्टता है। ये क्वेश्चन पढ़ के आपको समझ आ गया होगा, बच्चे एक्टिव हैं, यानी बच्चे ग्रुप में काम कर रहे हैं, बच्चे एक दूसरे के साथ सहयोग के साथ काम कर रहे हैं, है ना। डिस्कशन यानी चर्चा हो रही है, चर्चा अकेले तो करता नहीं है इंसान, उसको तो सेल्फ टॉक कहेंगे। डिस्कशन हो रहा है, बच्चे पैसिव नहीं हो सकते, इतना सब कुछ करने के बाद तो बच्चे एक्टिव हैं। कोलैबोरेटिव लर्निंग यानी सहयोगात्मक अधिगम का उदाहरण है, बिल्कुल सहयोग तो हो ही रहे हैं, लोग मिलकर के जुल करके सीख रहे हैं। रोट मेमोराइजिंग फॉर लर्निंग, रट्टा कहाँ लगा रहे हैं भाई, ये तो सीख रहे हैं एक्टिवली। इंस्ट्रक्शन बेस्ड लर्निंग होता है कि टीचर ने कहा ये याद कर लो, फटाफट से बताया और उत्तर याद कर लिया, ये है डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन, ठीक है ना। तो कोलैबोरेटिव लर्निंग है ये, क्योंकि सबसे ज्यादा एक्टिव बच्चा इन चार ऑप्शंस में से यहीं पर है कि सहयोग करके सीख रहा है। इसको कोऑपरेटिव लिख देता तब भी आंसर सेम ही रहता, सहयोगात्मक ही होता। इसको असिस्टिव लिख देता कि एक दूसरे के सहयोग से सीख रहे हैं, तब भी आंसर यही रहता। तो ये तीनों वर्ड्स आपको ध्यान रखने वायगोत्स्की के कॉन्टेक्स्ट में, group work, collaborative work, cooperative work, assistive learning, ये सब जो है वायगोत्स्की से ही संबंधित हैं।
स्नेहा की बात हो रही है, Sneha's height is growing very fast, Sneha की जो हाइट है बहुत तेजी से बढ़ रही है। And now her hand can easily reach the handle of her long cupboard from which she can open the cupboard very easily. Sneha's change in height is called what? यानी स्नेहा एक बच्ची है, उसका कद बहुत तेजी, तेजी से बढ़ रहा है। बताइएगा एक बार, तथा उसका हाथ उसकी लंबी अलमारी के हैंडल तक आसानी से पहुंच पाता है। यानी मान लीजिए मैं स्नेहा हूं, पहले मेरा हाथ यहां तक पहुंचता था, ये मेरी अलमारी का हैंडल है, अब मेरा हाथ हाइट बढ़ गई, यहां तक पहुंच पा रहा है, ठीक है ना। अब कहानी क्या, क्वेश्चन क्या है, जिससे वह बहुत आसानी से अलमारी खोल सकती है, स्नेहा की कद में बदलाव को क्या कहेंगे। अब ये जान के मैंने क्वेश्चन यहाँ वायगोत्स्की में भी डाला है क्योंकि कई लोगों को गलतफहमी हो सकती है, इसको वो स्कैफोल्डिंग से जोड़ देंगे। जबकि अगर क्वेश्चन ने यहाँ हमसे पूछा होता Sneha's change in height is called, अगर पूछा होता ये जो स्नेहा, स्नेहा कोई स्टूल लेकर के खड़ी हो रही होती, I mean एक कोई चेयर ले रही होती, कोई हेल्प ले रही होती, कोई, अ, सीढ़ी का इस्तेमाल कर रही होती, कोई प्लेटफॉर्म का यूज कर रही होती, यानी किसी भी फॉर्म में उसने क्या किया होता, किसी एक मदद का इस्तेमाल किया होता, उस मदद के बारे में पूछा जाता तो ये स्कैफोल्डिंग हो जाती कि अब इसकी सहायता से स्नेहा अलमारी तक पहुंच पाती है। लेकिन यहां बात हुई है उसकी खुद की हाइट बढ़ी है, हाइट का बढ़ना ग्रोथ में आता है, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन को घुमा करके यदि हल्का सा दो शब्द चेंज कर दिए जाएं तो आंसर स्कैफोल्डिंग हो जाएगा। तो इस बात के लिए भी हमें क्या रहना है, तैयार रहना है। लर्निंग और अडेप्टेशन का यहाँ कोई रोल नहीं है, क्योंकि हमें पता है वो चेंज कैसे वाला चेंज जिसको हम माप सकें, हाइट के बढ़ने को माप सकते हैं ना, ग्रोथ का हिस्सा होता है। In Lev Vygotsky's theory, the teacher should dash to enable the child to learn meaningfully. यानी Lev Vygotsky के अनुसार अर्थपूर्ण सीखने के लिए शिक्षकों को क्या करना चाहिए? अर्थपूर्ण क्या होगा, मीनिंगफुल क्या होगा? मीनिंगफुल वो होगा जो आपकी लाइफ से जुड़ा हुआ हो। जो चीज हमारे जीवन से जुड़ती है वो हमारे लिए मीनिंगफुल होती है, उसका हमारे लिए अर्थ होता है, है ना। जो चीज हमारे जीवन से जुड़ी ही नहीं है, हमारे अनुभव में ही नहीं है, हमारे लिए वो मीनिंगलेस हो जाती है, रोट लर्निंग करनी पड़ती है, रट्टे लगाने पड़ते हैं उसके। तो मीनिंगफुल कब होगी? जहां बच्चा एक्टिव होगा। प्रोवाइड स्कैफोल्डिंग, यानी जब बच्चे को आप हेल्प देंगे। एंश्योर कंडीशनिंग का तो नाम आ जाए तो भाग जाओ, ये बात कंस्ट्रक्टिविज्म की हो ही नहीं रही है। रिवॉर्ड का भी नाम आ जाए, पनिशमेंट का भी नाम आ जाए, ये सब बेकार के कॉन्सेप्ट हैं। कंस्ट्रक्टिविज्म में बच्चे को एक्टिव रखा जाता है, पनिशमेंट या रिवॉर्ड के नाटक नहीं होते। तो पाड़ प्रदान करना यानी टेम्परेरी हेल्प प्रदान करना, उससे बच्चा सीखेगा एक्टिवली। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, देखेंगे सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग लैंग्वेज क्या होती है, यानी सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म यानी वायगोत्स्की के अनुसार लैंग्वेज का क्या महत्व है। आसान शब्दों में इसको ऐसे देख सकते हैं, नहीं तो सामाजिक रचनावाद जो समाज में सीखने को महत्ता देगा उसके अनुसार भाषा का क्या महत्व होगा। पहला ऑप्शन है facilitates learning by provisioning for social interaction, यानी अधिगम को सुसाध्य किया जाएगा सामाजिक पारस्परिक क्रियाओं को बढ़ावा देकर के। सामाजिक पारस्परिक क्रियाएं कौन सी हैं? बच्चे ग्रुप में सीख रहे हैं, एक दूसरे से घुल मिल करके सीख रहे हैं, अपने माँ बाप से क्वेश्चन कर रहे हैं, दादी नानी से कहानियां सुन रहे हैं, मतलब बच्चा एक्टिव है समाज में।
बात तो पॉजिटिव है, फिर भी बाकी ऑप्शन चूज, चेक करने पड़ेंगे, क्या पता इससे कोई बेहतर ऑप्शन निकल जाए। Is a barrier in learning process by interrupting thinking, यानी सामाजिक रचनावाद में दिक्कत होती है, ये बाधा है अपने आप में सीखने में। भाई बाधा कहाँ है, ये तो थिंकिंग को बढ़ावा देगा। जब आप चार लोगों से बात करेंगे, आपके दिमाग में क्वेश्चंस चलेंगे, आप उनसे क्वेश्चंस पूछेंगे, आप अपने विचार बताएंगे। Is insignificant in the learning process, यानी महत्वपूर्ण ही नहीं है, निरर्थक है सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म। भाई इसको हम अच्छा मानते हैं, ठीक है। Hinders the process of learning, यानी बैरियर मतलब रुकावट बन रहा है, नेगेटिव नहीं है। सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म इतना इंपॉर्टेंट हम नहीं मानते यदि ये काम का नहीं होता तो। तो A option is the right answer only, जहां पे हम ये कह रहे हैं कि बच्चे की जो लर्निंग है वो फैसिलिटेट होती है, बेहतर होती है जब वो सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में अन्योन्य क्रिया, अंतःक्रिया, इंटरेक्ट करता है अपने से आसपास के बच्चों से, बड़ों से, टीचर्स से, टीवी में कुछ देखेगा, तो जो भी चीजें चल रही हैं वो सब उसकी थिंकिंग प्रोसेस को बेहतर करती हैं, उन सब के माध्यम से वो अपने ज्ञान की रचना स्वयं करता है। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए फटाफट से। Lev Vygotsky gave significant importance to, यानी महत्व दिया है वायगोत्स्की ने किस चीज को in development of thinking and learning, सोचने और विचारने या सीखने की प्रक्रिया में वायगोत्स्की ने किस चीज को महत्व दिया है। तो रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट बिल्कुल हटा दो, जहां कंस्ट्रक्टिविज्म यानी रचनावाद लिखा है, वायगोत्स्की लिखा है, पियाजे लिखा है, रिवॉर्ड पनिशमेंट का नहीं काम आने वाला बिल्कुल भी। सेम एबिलिटी बेस्ड ग्रुपिंग, इसको होमोजीनियस ग्रुपिंग कहते हैं, दो तीन दिन पहले बताया था। सेम एबिलिटी ग्रुपिंग नहीं करनी होती, मिक्स्ड ग्रुपिंग करनी होती है, हेटेरोजेनस ग्रुपिंग करनी होती है, जहां अलग-अलग क्षमताओं वाले बच्चे हों। ऐसा नहीं है तैंतीस परसेंट वाले बच्चों को एक ग्रुप में रख दिया, नाइन्टी परसेंट वालों को एक ग्रुप में रख दिया, फिर वो अलग-अलग या नया नहीं सीख पाएंगे एक दूसरे से। एडवांस ऑर्गेनाइजर्स, ये भी बिहेवियरिस्टिक मॉडल है कि इसमें आप, अ, चार्ट एंड ऑल प्रयोग करके और पूरा ऑर्गेनाइजेशन मेमोरी में कैसे भरनी है चीजें उसको डालते हैं, तो ये भी एक्टिव नहीं है। हमें पता है सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, इन तीनों में से कोई एक मिल गया तो बेस्ट आंसर मिल जाएगा हमें। तो कल्चरल टूल्स के माध्यम से, सांस्कृतिक उपकरणों के माध्यम से हमारी थिंकिंग, हमारी लर्निंग बेहतर होती है। देखिए क्वेश्चन नंबर 28 है, the idea that children should be guided and assisted. अभी बताया था ना, assistive learning, cooperative learning, collaborative learning, ये तीनों में से कुछ भी लिखा हो समझ जाओ वायगोत्स्की की बात हो रही है, ठीक है ना। In their learning as per their cultural context has been proposed by, आपको पता है समाज, संस्कृति, भाषा, तीनों चीजों को महत्वपूर्ण एक ही व्यक्ति है जो मानते हैं हमारे सिलेबस में, वो है वायगोत्स्की, दी वायगोत्स्की। हावर्ड गार्डनर है, कहां से बात आ गई, यहाँ तो इंटेलिजेंस की बात ही नहीं हो रही, मॉरल वैल्यूज की बात नहीं हो रही, कोहलबर्ग कहां से आ गए। वायगोत्स्की नहीं आएंगे क्योंकि कल्चरल कॉन्टेक्स्ट की जब ये बात कर रहे हैं, असिस्टेड लर्निंग की बात कर रहे हैं, गाइडेड लर्निंग की बात कर रहे हैं, तो एक ही व्यक्ति हैं जो यहाँ काम के हैं, जो कोलैबोरेटिव, कोऑपरेटिव, असिस्टिव लर्निंग, सहयोग, मोर नॉलेजेबल अदर, ज्यादा जानने वाले योग्य की बात करेंगे, वो है Lev Vygotsky.